हेलो दोस्तों, welcome again my YouTube channel और मैं आपका फैज़ान। और आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं पेंसिल्स के ग्रेड के बारे में।
सो, दोस्तों, कभी आप लोगों ने pencil यूज़ करते टाइम देखा है कि आपके pencil के बैक साइड में H B two B grades लिखे रहते हैं, और कभी ये सोचने की, जानकारी लेने की कोशिश की है कि आखिर क्यों रहते हैं, इसका मतलब क्या होता है, ये कहाँ यूज़ होता है? तो चलिए आज इस वीडियो में आप लोग का ये जो भी कन्फ्यूज़न है मैं ये दूर कर दूंगा और मैं ये कोशिश करूंगा कि इसके हर ग्रेड्स के बारे में आप लोग को डिटेल में जानकारी दूं, ये कहाँ यूज़ होते हैं, क्यों यूज़ होते हैं, सारे मैं आज ये इस वीडियो में डिटेल में आप लोग को बताऊँगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं Hb से। Hb का मतलब होता है एच से हार्ड एंड बी से ब्लैकनेस, और इन्हीं से मिल करके हमारी जो पेंसिल्स होती हैं उसके सारे ग्रेड्स बनते हैं। और इन ग्रेड्स में आते हैं दो ग्रुप, एक आता है आपका एच ग्रुप एंड एक आता है आपका बी ग्रुप। ये जो हमारी बी ग्रुप होती है ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है, अगर आप ज़्यादा इस पर प्रेशर डालोगे तो ये बहुत ही जल्दी टूट जाएगी एंड ये आपको बहुत ही ज़्यादा डार्कनेस देती है। और अगर आपको बहुत ज़्यादा डार्कनेस चाहिए तो आप इस बी ग्रुप का यूज़ कर सकते हो, जैसे three B, four B, eight B, ten B. And जो सेकेंड ग्रुप है हमारा वो है एच ग्रुप, और ये जो एच ग्रुप होती है इसकी खासियत ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड होती है, लेकिन आपको इसमें जो है वो आपको डार्कनेस नहीं मिलेगी, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्टनेस मिलेगी। और इसलिए जो हमारे स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं या फिर जो हम स्कूल अपना पास कर चुके हैं और जो हम लोग pencil यूज़ करते हैं स्कूल टाइम पे, वो हमारी Hb होती है, क्योंकि ये थोड़ा डार्कनेस भी देती है एंड ये बीच की pencil होती है जो कि बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, जल्दी टूटती भी नहीं है। तो इसलिए हम लोग स्कूल में जो भी बच्चे हैं उनको प्रीफर किया जाता है Hb pencil. तो अब आज ही जाकर के आप लोग देखना कि जो आपके नॉर्मल pencil है उसमें ज़रूर से ज़रूर Hb लिखा हुआ होगा। और जितने भी आर्टिस्ट होते हैं वो ज़्यादातर इस pencil के सारे पेंसिल्स के ग्रेड को यूज़ नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको ना ज़्यादा डार्क चाहिए और उनको ना ज़्यादा हार्ड चाहिए, इसलिए वो मीडियम के जो पेंसिल्स होते हैं उनका यूज़ करते हैं, जैसे four H, two H, H B, four B and six B. तो इस वीडियो में गाइज इतना ही, और अगर आप लोग को डिटेल में जानने के लिए कुछ होगा तो आप लोग ज़रूर कमेंट करना। एंड मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद। और अगर कोई नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना एंड कमेंट ज़रूर करना। ओके, जय हिंद।